आज मैं शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही स्वादिष्ट चटनी की रेसिपी, जिसे आप इडली डोसा या रोटी चावल के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। जिसे बनाने के लिए मैंने दो तीन सूखी लाल मिर्च ली हैं, दो टमाटर लिए हैं, एक अदरक का टुकड़ा और थोड़ी लहसुन की कलियाँ ली हैं, एक छोटा साइज़ का प्याज लिया है। तो सबसे पहले हम टमाटर को काट लेंगे। टमाटरों को छोटे टुकड़ों में कट करना है। इस चटनी को आप पाँच मिनट में बना के रेडी कर सकते हैं। कभी-कभी लगता है ना क्या बनाएँ जो जल्दी भी बने और टेस्टी भी हो, तब आप ये ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही पसंद आएगी ये चटनी। घर में ये सामान तो हर समय रहता है, तो आप इसे कभी भी बना सकते हैं। टमाटरों को मैंने काट लिया है, अब मैं प्याज को भी कट कर लूँगी। प्याज को इस तरीके से लंबा काटना है। इस तरह से काटने पर जब हम इसे फ्राई करेंगे तो जल्दी से फ्राई हो जाते हैं। तो अब एक कढ़ाई लेनी है। कढ़ाई में हम एक दो चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। उसके बाद एक चम्मच राई के दाने डालेंगे और जो हमने सूखी लाल मिर्च ली थी उनको डाल देंगे। करी पत्ते डालेंगे और साथ में ही डालेंगे रोस्टेड की हुई चना दाल। अगर आपके पास भुनी हुई चना दाल नहीं है तो आप डायरेक्ट चना दाल भी इसमें डाल सकते हैं। वैसे तो थोड़ा भुनना ही है तो भुन जाती है दाल। तो थोड़ी देर चलाते हुए इनको फ्राई कर लेंगे। उसके बाद इसमें डालने हैं लहसुन और साथ में ही अदरक भी डाल देंगे। उसके बाद चलाते हुए थोड़ी देर सारी चीज़ों को पकने देंगे, फ्राई होने देंगे। अब इसमें डालना है प्याज। प्याज डालने के बाद थोड़ी देर और फ्राई कर लेंगे। चलाते हुए फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा देर तक इनको नहीं भूनना है। और थोड़ा सा हम इसमें इमली डालेंगे। अगर आपके पास इमली ना हो तो इसके बदले में आप नींबू का रस या आमचूर पाउडर डाल सकते हैं। उसके बाद कटे हुए टमाटर डाल देंगे। अब एक बार टमाटरों को मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों के साथ। उसके बाद नमक डालना है स्वाद के अनुसार। अब दोबारा से हम इसे मिक्स कर लेंगे और एक मिनट के लिए इस तरीके से फ्राई करेंगे और उसके बाद हम इसे ढक के पकने देंगे लगभग दो से तीन मिनट तक। तो टमाटरों को अच्छे से गलाना है, तो इसका कलर अच्छा आए इसके लिए मैं इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालूँगी और उसके बाद दोबारा से ढक के इसे थोड़ी देर और पकने देंगे। बहुत ही आसान चटनी की रेसिपी है, आप इसे कभी भी बना सकते हैं। तो मैंने ढक्कन हटा दिया है। अब इसे हम थोड़ी देर ठंडा होने देंगे।
सारी चीज़ें अच्छे से पक चुकी हैं। ठंडा होने के बाद हम इसे पीस लेंगे। तो मैंने ग्राइंडर जार लिया है, इसमें सारे मसाले को डाल देंगे और उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल के ढक्कन लगा देंगे और पीस लेंगे। पानी ज़्यादा नहीं डालना है, एक दो चम्मच डालना है बस। तो मैंने चटनी को पीस लिया है, ये देखिए। अब इसे कटोरी में निकाल देंगे। बहुत ही जल्दी बनने वाली स्वादिष्ट चटनी की रेसिपी बनके तैयार है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें।